समाजवदी पाटी के वरिष्ठ नेता आज़्जम खान से जुड़ी इस वक्त की बेहत बड़ी खबर स्ताम्या रही है जनकारी देदें कि आज़्जम खान सीतापुर जेल में कैद है दो फरजी जर्मप्रमाण पत्र के मामले में साथ साल की सजा सुनाई गई है ना सरिफ आज़्जम खान को बलकि उनकी पत्नी तंजीम फातिमा और उनके बेटे अब्दुल्ला आज़्जम खान को और अब तीनों ने ही सेशन कोट में एक अपील तायर की है इस पर कोट ने अपना एहम फैसला भी सुनाया है कोट ने उनकी अपील को स्विकार कर लिया है और अपील स्विकार कर दीवे सुनवाई के लिए अब अगली तारीक भी तै कर दी गई है आपको बता दे कि 20 नवंबर के दिन अब इस मामले पर एहम सुनवाई होगी मालूम हो कि दो फरजी जनम प्रमाड पत्र के मामले में अब्दुला अजम खान बुरी तरह से फस गए और अब्दुला अजम खान के फस जाने के बाद रामपूर की MP MLA कोट की तरफ से एहम फैसला सुनाया गया तीनों को ही सास सास साल की सजा सुनाई गई और पचास हज़ार रुपे का जुर्माना अधा करने की सजा सुनाई गए और इस सजा के खिलाफ अब तीनों ने सेशन कोट का दरवाजा खटखटाया है उन्होंने अपने अधिवक्ता जुबेर एहमत खान के मात्यम से गुरुवार को जिला जज सत्य प्रकार शुत्रपाठी की कोट में अपील दायर की अधिल पाएगी या फिर नहीं इस खास रिपोर्ट पे इतना ही बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहें नेक्स्ट नाइन नेज्स